अब देखो, पहले बात करेंगे जेम्स कैमरन की much awaited movie Avatar the way of water के बारे में, जो कि अब बस परसों ही आने वाली है, दिसंबर 16 को। तो ऐसे में अगर बात करें इस मूवी की एडवांस बुकिंग के बारे में, इंडिया में नहीं बल्कि चाइना में, तो वहां से मूवी के बारे में ऐसी अपडेट निकल के आई है कि दिसंबर 9 तक अवतार पार्ट 2 ने चाइना के अंदर 12 मिलियन की अर्निंग कर ली थी एडवांस में ही टिकट सेल करके। और क्योंकि आज तारीख है दिसंबर 14, तो इसीलिए ऐसा कह सकते हैं कि चाइना के अंदर ये फिगर्स डेफिनेटली बड़े होंगे। एंड वैसे भी 2009 में अवतार मूवी ने चाइना से करीबन 200 मिलियन की कमाई की थी, जो कि इस मूवी के ओवरसीज के कलेक्शन में करीबन 20% कंट्रीब्यूट करता है। एंड ये बात काफी है बताने के लिए कि अगर ये मूवी चाइना में चल पड़ी तो आराम से 2 बिलियन पार कर जाएगी वर्ल्ड वाइड में। और बाकी अगर बात करें अवतार पार्ट 2 के डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो वहां पे इसको लेकर ऐसा कहा जा रहा है कि ये मूवी 185 से लेकर 205 मिलियन तक की अर्निंग कर सकती है अपने ओपनिंग वीकेंड पे, जो कि बाकी नॉर्मल मूवी से काफी ज्यादा है। एंड आप में से किस किस को लगता है कि ये मूवी वर्ल्ड की हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन सकती है, यानी कि नंबर 1 पे आ सकती है, तो नीचे हैशटैग यस या फिर नो कमेंट करके अपना ओपिनियन देना मत भूलना। अब अगर बात करें ड्यून मूवी के पार्ट 2 के बारे में, तो हाल ही में इसको लेकर ऐसी अपडेट निकल के आई है कि इसके पार्ट 2 की फिल्मिंग ऑफिशियली रैप हो चुकी है। एंड यहाँ से हाल ही में कुछ फोटोज को भी रिवील किया गया है, जिसके बाद सवाल निकल के आता है कि हमें ड्यून मूवी का पार्ट 2 कब तक देखने को मिल पाएगा। तो यहाँ पे इस मूवी के फैंस के लिए अच्छी बात यह है कि पार्ट 2 की ऑफिशियल डेट को ऑलरेडी कंफर्म कर दिया गया है, जो कि है 3 नवंबर 2023। अब देखो, अगर बात करें Game of Thrones book series की ऑथर मार्टिन के बारे में, तो आप में से काफी लोग उनको लेकर ये बात तो जानते ही होंगे कि यह song of ice and fire जिस पर यह शो पूरा बेस है, तो अभी तक उन्होंने इस बुक सीरीज की छठी book the winds of winter को रिवील नहीं किया है, क्योंकि भले ही ये शो कंप्लीटली एंड हो चुका है, पर फिर भी बुक्स के अकॉर्डिंग इस पॉइंट के बाद से ये कहानी अभी चालू है, क्योंकि एचबीओ ने 2011 से गेम ऑफ थ्रोन्स सीरीज की मेकिंग को चालू कर दिया था, इस उम्मीद में कि 5 से 6 साल बाद मार्टिन इसकी छठी book the winds of winter लेके आ जाएंगे, जिसके बाद से डेडलाइन आई और गई, पर द विंड्स ऑफ विंटर अभी तक नहीं आई। और जब हाल ही में गॉड के फैन इवेंट में मार्टिन से पूछा गया कि बुक कब तक देखने को मिलेगी, तो वो कहे कि अभी भी करीबन 500 पेजेस लिखना बाकी है, विच मीन्स हमें अभी भी कुछ और टाइम इस बुक के लिए वेट करना पड़ेगा। पर अभी हाल ही में हाउस ऑफ ड्रैगन सीरीज के बॉस रायन कॉन्डोल ने यह रिवील किया है कि गॉड के फैन इवेंट में मार्टिन ने उनसे द विंड्स ऑफ विंटर के प्लॉट के बारे में काफी कुछ डिस्कस किया था, जिसको लेकर वो ऑब्वियसली खुले में अपना मुंह नहीं फाड़ने वाले, क्योंकि यहाँ पे सवाल है ट्रस्ट का। हालांकि वो ये कहते हैं कि मार्टिन ने उनसे न्यू मैथोलॉजीज के बारे में डिस्कस किया था, जिसको सुनकर वो कंप्लीटली फैसिनेट हो गए थे एंड वो भी वेट कर रही है बुक का।
बहुत बेसब्री से। पर जब उनसे पूछा गया हाउस ऑफ ड्रैगन सीरीज के पार्ट टू के बारे में तो वो मुंह दबा के निकल लिए, बस ये बोल के गए कि काम अपने फुल स्विंग पर है। अब भला ये कैसी अपडेट हुई? पर फिर भी लोग बड़े हरामी हैं, कैसे न कैसे करके अपडेट निकाल लेते हैं। तो बात कुछ ऐसी है कि अभी के टाइम पर ये लोग प्लान कर रही हैं पार्ट टू की फिल्मिंग को 2023 मार्च में शुरू करने का, और अभी के लिए ये लोग कास्टिंग चालू करने वाले हैं कि कौन बंदा कौन सा रोल प्ले करेगा, जहां से हमें ऐसी उम्मीद है कि एगॉन द कॉन्करर के बारे में कुछ जानने को मिल जाएगा। और बाकी ये बात ऑफिशियली कंफर्म ही है कि हमें इस सीरीज का पार्ट टू 2024 में ही देखने को मिल पाएगा, प्रोबेबली मिड के बाद से। एंड आप में से कौन-कौन सीरीज के लिए बहुत बेसब्री से वेट कर रहा है तो प्लीज कमेंट हैशटैग HOD2।